पूरा इंट्रोडेक्शन समझा था, देन उसकी डेफिनेशन, हिस्ट्री के बारे में हमने पढ़ लिया था, आज हम पढ़ेंगे कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ फिलोसोपी, एंड हम उसके बाद पढ़ेंगे कि extension education process क्या होती है और उसको किस ने दिया है, तो सबसे पहले बात करते हैं, इसके कुछ सिद्धानत होते हैं extension education के, तो वो क्या-क्या होते हैं, उसमझते हैं, मतलब यह है कि जब आप farmer के साथ, मतलब कोई extension worker है, ठीक है, कोई officer है, government officer है, जैसे की ruler extension officers होता है, वो अगर कोई camp लग तो कुछ principles उसको पता होने चाहिए, ठीक है, कि अगर किसी particular schemes है, या कोई particular topic है, या कोई particular problems है, जो farmer को बतानी है, तो पहले वहाँ की situations को पता होना जरूरी है, मतलब की farmer के उसकी need based होना चाहिए, ठीक है, वहाँ का cultural difference क्या है, लोग उसको adopt करेंगे या नहीं करेंगे, लोग extension worker को या जो officers हैं, उनको ये सारा knowledge होना चाहिए, कि अगर हमें जहाँ पर जाके deal करना है, तो हमें ये principle पता होना चाहिए, तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें, सबसे पहला principle अगर हम समझे तो क्या होगा, सबसे पहला principle, याद रखना ये questions ऐसा नहीं है, कि randomly कुछ ये प्रिंसिपल यहाँ लिख रहा हूँ, पहला लिख रहा हूँ, मतलब समझना, ये exam में पूछा भी जाता है कि जो principle से extension education में, उसमें सबसे, जो है must, सबसे ज़रूरी principle क्या है, ये सबसे पहला principle क्या है, पूछा जाता है, तो याद रखना है यापर जो पहला principle होता है, principle of, principle of, interest and need, need and interest या interest of need, मतलब क्या हो गया, ये interest and need का principle है, पूछा भी जाता है कि जो सबसे बढ़िया, सबसे first principle क्या है, या सबसे ज़रूरी principle क्या है, तो यही है, क्योंकि जब तक लोगों के अंदर इंट्रेस्ट नहीं होगा, या उनकी जो need है, need-based program नहीं होगा, तब तक आपका जो है, प्रोग्राम या जो camp है, वो successful नहीं होगा, मतलब कि मुझे जिस चीज़ की जरूरत है, आप उस चीज़ के बारे में ना बता के, किसी और चीज़ के बारे में बता रहे हो, तो मैं उ पढ़ना extension है, आप चारों की सर, extension पढ़ा दीजे, अच्छे से पढ़ा दीजे, हमारा बाकी सारा complete है, तो हमारा अच्छे से selection हो जाएगा, और मैं extension छोड़ के आपको मिले, मैं extension नहीं पढ़ाऊगा, कुछ और subject पढ़ाता हूँ, ठीक है, कुछ और पढ़ाता हूँ, तो आप क्या पढ़ोगे, नहीं पढ़ोगे, दस बच्चे उसमें सब भाग जाएगे, एकाथ कोई बच्चे का नहीं तो भाग जाएगा, तो हमें ज़रोत ही नहीं है, बाकी सारा हमने पढ़ लिया, बस extension बस पढ़ना था आपसे, है ना, तो पहली चीज तो आपकी need क्या है, पहली चीज क्या है, आपकी need क्या है, मुझे पता होना चाहिए, आपकी need क्या है, आपकी need क्या है, आपकी need क्या है, आपकी need क्या है, पढ़ना है, ठीक है, पहली need, अब मुझे इस तरीके से पढ़ना है, या मुझे इस तरीके से आपको पढ़ना है, या मुझे इस तरीके बनाना चाहरे हो तो सबसे पहले जानो कि लोगों की problem क्या है उनको क्या चाहिए लोग क्या चाहते है भई हमारा जो आर्थिक जो इस्तती है उसमें सुधार हो हमारा जो है क्या है living standards सुधरे हमें ज़्यादा production मिले हमारा जो है समाज में क्या हो एक अच्छा status बने ठीक यही चाहता है एक आम आदमी भी एक farmer भी तो वो चीज वो need है उसको कैसे हम बढ़ा सकते हैं कैसे हम उसको उपुरा कर सकते हैं इस बेस पे हमारा क्या होनी चीए प्रोग्राम होना चीए extension worker का और उसमें वो interest ले क्योंकि जब उनको need होगी उनको जरूत होगी तब ही वेक्ति interest लेता है समझना बात को अगर मालो अभी आपको क्या है extension पढ़ने की need है आपको जरूत है सारा पढ़ लिया आपने सीव extension पढ़ना है तो अगर मैं यह पढ़ा रहूँ तो आप interest से पढ़ोगे क्यों पढ़ोगे क्योंकि need है नहीं पढ़ोगे तो fail हो जाओगे तो जब need होती तो interest अपने automatically क्या होता है create होता है तो पहला principle आपको समझ में आ गया कि जो लोग होते हैं जो पब्लिक होती है जो farmer होते हैं उनके आवशकता के अनुसार और उनकी इच्छा के अनुरूप होना चीए क्या प्रोग्राम यह पहला principle बोलता है ठीक है दूसरा principle क्या बोलता है principle of cultural difference दूसरा क्या है principle of cultural difference principle of cultural difference का क्या मतलब है देखो ये सब सारी चीज़े क्यों पहले बताई जाती है या क्यों हम लोग पढ़ते हैं पढ़ते इसलिए हैं ताकि हम पहले जाके चीजों को समझे आप सिधे गाउं में चले गए है ना चार वहाँ आप गाउं में जाओगे या किसी भी एरिया में जाओगे तो यह cultural difference को आपको देखना पड़ेगा और cultural difference के basis पे आपको सारा program set करना पड़ेगा मतलब क्या है? मतलब यही है कि वहाँ पर जो है आप जिस area में गए हो वहाँ पर लोगों का cultural कैसा है cultural कैसा है मतलब कि वो क्या चीज फोलो करते हैं उनका जो टेडिस नेली वो क्या जो है अपना सुरुक अपने दादा परदादों से चलाते हुए आ रहे हैं अपने कल्चर के अंदर जो की सही नहीं है इसको बदलने की जरुरत है इस तरीकी की चीज़े कुछ लोग यह चीज फोलो करते हैं तो यह सारी चीज़े हमें पता होना चीज़े मतब जो एक्टेंशन वरकर है उसको इस सारी चीज़े पता होना चीज़े कि यहां पर इस तरीकी की चीज़े होती है कुछ लोग यह चीज़ करते हैं इसे होता कि अगर आप पता नहीं करते हो अगर आप वहाँ पर प्रोग्राम बताते हो तो जो उसके फेवरम में जा रहा है मैंनों पता चला कि हम उसकी जो कल्चरल है उससे हमारा जो बाते मेच कर रही है तो ये वाला जो कमुनिटी है ये वाले जो लोग है वो क्या होते हैं उसका अपोस करने लग जाते हैं तो हमारा जो प्रोग्राम में इस तरीके से होना चीए हमें पहले पता होना चीए कि लोगों का जो है कल्चर कैसा है यहाँ पर इस गाओं के अंदर जो है लोग क्या क्या जिजे करते हैं यहाँ पर क्या है जो पहले की जो ट्रेडिशनली ये लोग चलाते आ रहे हैं वो भी पता होना है तो cultural difference क्या है लोगों के भीच में। तीसरा आता है principle of participation. principle of participation का मतलब होता है जहभागीता. participation का मतलब होता है जहभागीता. अब ये है न, वहाँ पर आप अगर कोई camp रख रहoberो, ठीक है कोई प्रोग्राम कंड़िक कर रहे हो तो वहाँ पे लोगों का participation भी होना चाहिए अब participation के लिए क्या चाहिए सीधी सी बात participation के लिए पहला वाला principle बहुत जरूरी है क्या लोग आपके प्रोग्राम में क्यों आएंगे क्यों उसमें भागीदारी लेंगे ठीक है क्यों लेंगे सबसे पहली चीज़ अगर वो प्रोग्राम उनके अनुरूप हो उनकी नीड के basis पे उनकी आवशकता के अनुसार हो तो वो खुद बे-खुद चले आएंगे क्योंकि हाँ हमारे काम की चीज़ है हमें इसके बारे में जालना चाहिए तो वो अटोमेटिकली क्या आएंगे उसमें पार्टिसिपेशन करेंगे और इंट्रेस्ट भी लेंगे तो ये पार्टिसिपेशन वाला पिंसिपल है वो first principle पर best होता है क्योंकि अगर आप जो program conduct किया है वो लोगों की need based नहीं है लोगों की आवशक्ता के अनुसर नहीं है तो वो participate करेंगे ही नहीं वो आएंगे ही ठीक है अगर उनकी आवशक्ता के अनुरुप है तो वो automatically क्या होगे उस program को उस camp को join करेंगे ग्रास रूट प्रिंसिपल ओफ और्गिनाइजेशन अब ग्रास रूट प्रिंसिपल ओफ और्गिनाइजेशन का क्या मतलब है ठीक है यहाँ पर जो आपका program है या जो extension worker है वो क्या होना चाहिए जमीन से जुड़ा होना चाहिए सा बोलते हैं देखो चीजे समझते हैं क्या होता है ग्रास रूट प्रिंसिपल ओफ और्गिनाइजेशन का मतलब क्या है कि हमें वहाँ पर इंडिवीज्वली या पिर जमीनी सेटर पर काम करना चाहिए लोगों की problems क्या है किस चीज में उनको problems आ रही है सब चीज का analysis करना है लोगों से बात करना है ये चीज़े हैं अब देखो अगर मालो हम किसी से मिलते हैं किसे अंजान वेक्ति से भी मिलते हैं लेकिन अगर हम उसके according बात करते हैं उसी की जो भाशा है जो local language है अगर हम भी उसी की language में बात करते हैं तो वो हमसे connect होता है तो वो हमसे क्या होगा connect होगा उसके problem जानने की कोशिस करते हैं उसके साथ बाते करते हैं तो वो हमें क्या पता चलता उससे उसके बारे में पता चलता और उसे भी क्या लगता है कि हाँ ये हमसे बात कर रहा है हमारी तरही बात करता है अपनी ही language में बात करता है अच्छे हैं फिर हुआ हमसे connect होता है connect होता है जब हम उसको बुलाते हैं वो आता है then इस तरीके से program में involved होता है हम उसको easily तरीके से क्या कर पाते हैं समझा पाते हैं तो grassroot principle of organization का मतलब ही है कि जो organization है वो बिल्कुल क्या होना चीए निचली सतफ पर, जमिन सतफ पर काम करना चीए कोई भी extension worker है वो बिल्कुल grassroot level पर काम करे grassroot level पर मतलब लोगों से मिले उनसे बात करे, उनकी problems को समझे यह सारी चीज़े, ऐसा नहीं कि camp लगाया, हमापे भाशन दिया और चलके वापीस आ रहा है, अराम से वापर भेटो लोगों से मिलो, उनसे बातचित करो, इंड्वीज़वली भी contact रखो, उससे क्या होता ना, कि लोग जो है उस चीज़ में interest लेते हैं वो समझते कि नहां, यह जो officer है, यह जो साव है, यह आते हैं, हमसे बाते करते हैं हमारी भाशा में बात करते हैं, हमें अच्छा लगता है तो इससे क्या होता है, mutual understanding बढ़ती है, और वहाँ चीज़ों को समझाना easy हो जाता है farmer को, या किसी भी अगर हम level पर काम कर रहे हैं लोगों को समझाने के लिए, ठीक है यह grassroot level पर आपने देखा होगा ना राजनीती में नेता लोग जो है, इसका बड़ा आपने बात सुनी होगी news वगरा में कि grassroot level पर काम चल रहा है, grass level पर काम चल रहा है, मतलब जमीनी level पर काम चल रहा है, है ना अभी जेसो चल रही है राहूल गांदी जी की भारत जोड़ो यादरा तो भारत जोड़ो यादरा का चल रहा है, बिल्कुल निचले लेवल पर जमीनी सतों पर काम चल रहा है उनका, लोगों से मिल रहे हैं है ना सभी जगा हर एक राज्य में हर जगा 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 जाकर लोगों से contact कर रहे हैं इससे कुछ तो उनका क्या होगा improvement होगा थोड़ा सा भी अगर graph उनका increase होता है तो होगा क्योंकि personally जाके मिलने की बात अलग होती है तो grassroots level पर काम करना चाहिए कोई भी organization हुआ उसको तो यह grassroots principle हो गया नेक्स हम बात करते हैं whole family principle whole family principle principle of whole family बोलो है whole family principle अब देखो whole family principle का मतलब क्या हो गया यह best example मैं आपको समझाओंगा इसमें whole family principle का यह मतलब है कि आप जो भी program contact कर रहे हो और extension के तो जो भी program officer चाहिसरख करल ता है उसमें सिर्फ farmer की इनवॉल नहीं होना चाहिए उसकी पूरी फैमिली इनवॉल होना चाहिए उसकी वाइफ भी उसके बच्चे भी सब लिवल होना चाहिए क्यों उसका प्रभाव क्या पड़ेगा ठीक है उसका प्रभाव क्या पड़ेगा जैसे मैं आपको बताता हूँ network marketing network marketing में क्या होता है यह आप हो ठीक है यह आप हो यह बंदा अगर आपसे आके मिलेगा आपसे बोलेगा कि यार यहाँ पे आपको क्या करना है इस से जुड़ना है यहाँ पे आप एक बंदे को दो बंदे को जोड़ोगे तो आपको यहाँ पे 500 रुपे मिलेंगे यह आगे और दो को जोड़ेंगे तो यहाँ पे फिर आपको 500 रुपे मिलेंगे यह आगे दो को जोड़ेंगे फिर 500 रुपे मिलेंगे तो आप बोलेगे यार मेरे को यह प्रोग्राम नहीं करना साथ में बच्चो को भी भी बढ़ाएंगे साथ में इससे क्या होगा कि जब यह आपको पुरा प्लान समझाते हैं कि भाया इस से आप इसको जोड़ दोगे तो यहां पांसो मिल जागा तो इनके मन में क्या है लालज दिखा आता है बच्चों के मन में भी लगेगा है यहार काम करेंगे तो पेसा आएगा तो वाइब क्या करेगी हजबेंड को पर प्रेसर डालेगी कि यह आप कर लो ना क्या दिक्कते दो जोड़ों के इतने तो फेमिली रिस्तेदार है सब को दो दो जुडाएंगे और वो फिर आगे काम करते रहें हमारा पेसा आता रहे तो यह नेट्रों मार्किंग की वाले ना होल फेमिली अप्रोच को लेके चलते हैं ताकि क्या होता है उस प्रोग्राम को एडप करने में होड़ी आसानी हो जाती है अगर वेक्ति नहीं भी करना चाहरा है तो फेमिली की तरफ से तोड़ा सा प्रेशर आजाता है कि हाँ ऐसा ह अच्छा है वच्चा है तुमको क्या जा रहा है इसा वेसा करके उसको जोईन करवा देते हैं जब वो जोईन कर लेता है तो इनका जो परपैस है वो फूलफिल हो जाता है तो बात समझ मैं कि हौल फेमिली प्रिंसिपल का मतलब यही है कि जब भी एक्स्टेंशन प्रोग् कि सीज़ को समझ पाए और आसनी से इंप्लिमेंट हो आपस में बेट के बातचीत कर सकते हैं हाँ ये प्रोग्राम है ये टेक्टिंग है आपस में घर पे बातचीत करेंगे कि हाँ इस तरीके से हो सकता है देन डिसीजन लेना अशान है तो सब अपने अपने लेबल पर चीजों को समझेंगे और आपस में डिसकस करके कुछ किसी निसकस पर पहुच जाते हैं तो हॉल फेमिली अप्रोच रहता है ठीक है अब वह इक प्रिंसिपल ओफ एडप्टोबिलिटी अब एडप्टेशन की बात आ रही है अब सीधी सी बात है ना एडप्टेशन अगर वो टेकनिक्स आपकी है है ना कोई टेक्नलोजी है या कोई प्रोग्राम है उसमें बहुत सारी चीज़ आपको बताई गई है फ्रमर क्या करेगा उसको एडप्ट करवाना है अगर इडप्ट करवाने के लिए यह सारे अप्रोच काम करते है पहला तो यह होल-फेमिली अप्रोच फिर इनड्रेस्ट हैं, नीडबैस, पहला प्रिंसिपल इसलिए सबसे बेस्ट प्रिंसिपल उसी को माना जा इंडरेट बिस्ट क्योंकि सारे प्रिंसिपल कहीं न कहीं जाकर महीं connect होते हैं अगर उसकी need-based है कि हाँ उसको जरौत है उसको जरौत है तो वो क्या करेगा आके involved होगा participation करेगा उसको अच्छा लगेगा तो उसको adopt भी करेगा तो यह principle क्या बोलता है adoptability का यहीं बोलता है कि आपका program जो है कैसा होना चीए जो simple तरीके से होना चीए पूरा participation उसके अंदर लोगों का होना चीए family approach होना चीए ताकि क्या हो adaptation easy से हो सके है ठीक है फिर आता है leadership principle leadership principle का क्या मतलब है leadership principle का मतलब है कि जहां जिस भी आप गाउं में रूलर एरिया में यह program कर रहे हो वहाँ का कोई जो भी एक leader होता है न हर गाउं में कोई न कोई ऐसा विक्ति होता है जिसकी बात लोग सुनते हैं मानते हैं और उसका कहना मानते हैं उसके कहने पर वह एक जगा पर इखटा भी हो जाएंगे तो वह जो लीडर है उस local leader की पूरा use कर ना उस local leader की help से क्या है program को connect करवाना इसे हो यह होगा ना leadership का advantage मिलेगा क्या advantage मिलेगा कि program जो है वो easily हम connect करवा पाईगे हैं एक दिन पर प्रायर ही हम उस leader से contact करेंगे हैं उसको बताएंगे कि इस तरीका program है इस टाइम पर रखेंगे वो सारे गाउवालों को क्या करेगा उसके बारे में सुचना दे देगा सुचना देगा तो और उसके बारे मे किया जाता है इस principles के गोड़ी अगरे में ते प्रिंसिपल ओफ कोर्परेशन अब प्रिंसिपल ओफ कोर्परेशन का क्या मतलब है कि यहां पर कोर्परेशन का मतलब यह है कि जो extension worker है वो तो अपना काम करी रहा है लेकिन जो public है जो रूलर प्यूपिल है उनका भी क्या होना कोर्परेशन उसको मिलना चाहिए मतलब उसका भी कही न कहीं उसका स्रयोग कि अगर्फ से भी मिलना चाहिए क्योंकि extension क्या है यह एक way process नहीं है यह two way process है कौन सी two way process है यहां से आप जो है ट्रेनर कुछ सिखाता है farmers को तो farmers भी कुछ चीज़ें यहां पर trainers को बताते हैं तो जो corporation होना चाहिए मतलब two way communication होना चाहिए मैं कुछ बता रहा हूँ तो आप भी उदर से कुछ ने कुछ चीज़ें अपनी बात भी रखो कि यह चारी चीज़ें ऐसा भी हो सकता है ऐसा भी कर सकते हैं तो mutual understanding होनी चाहिए corporation लोगों से भी मिलना चाहिए ठीक है अगर मालो को corporation लोगों का सीयोग भी होना जरूरी सेयोग नहीं होगा तो वो इसके कैसे काम करेगी फिर यहाँ पर आता है principle of satisfaction आपका program कैसा होना चाहिए principle of satisfaction का मतलब है कि आपका program ऐसा होना चाहिए कि आप लोगों को satisfy कर सको सारे प्रिंसिपल आपने देख लिए है, हमने नीड बेस काम किया, हमने क्या किया, ग्रास स्टूट लेवल पे वहां के लोकल लीडर का भी इस्तमाल किया, सबका काम किया, साथिस्फेक्शन का मतलब यह यह, कि आपका प्रोग्राम इस तरीके से डिजाइन होना चाहिए, कि आप जो पब्लीक है, उसको सटिस्फाइ कर से को पूरी तरीके से, अगर वो सटिस्फाइ नहीं होते हैं, ठीक है, हंड़ेट पर्जिन किसी को सटिस्फाइ करना पुसीबल नहीं है, कुछ प्रोब्लम से रह जाती है, तो क्या करते हैं, एक्स्टेंशन वर्कर, उनसे वो को लेते हैं, मतलब फीडबेक लेगे, ठीक है, मतलब नेक्स्ट जो लास्ट फिंसिपल है, वो क्या है, प्रिंसिपल अफ इविलेशन, मतलब इग्जामिनेशन, हम इविलेट करते हैं, ठीक है, मालो हम कोई प्रोग्राम कंटेक्ट करते हैं, को इवेंट कंटेक्ट करते है तो event contact जब last time event खतम होता है तो हम evaluate करते हैं कि भीया हमने जो काम किया सा वो कितना successful रहा कौन-कौन लोग इसके बारे में जान पाई कितने लोग इस चीजों को समझ पाई ठीक है तो उसको बोलते evaluation तो जितने लोग समझ पाई जितने लोग जान पाई मतलब कि वो हमारे program से क्या हुआ है अब जो कुछ लोग ऐसे हैं जो नहीं समझ पाई जिनको प्रोपर्स नहीं समझ में आया उनके कुछ और problems निकल के आ गई तो वो problems क्या लेंगे हम उनसे लेंगे ठीक है feedback उनसे लेंगे उन problems के उपर काम करेंगे फिर से काम करने के बाद दुबारा camp रखेंगे दुबारा program रखेंगे तो उन problems को हम क्या करेंगे correct करके लाएंगे उन problem का solution भी farmers को देंगे तो ये पुरे 10 principle है कई बार exam में ये पुछ लिया जाता है कि जो extension के principle है वो होते कितने है अलग-अलग book को में अलग-अलग मिलेगा पर exact आप दखो को तो 10 principle होते हैं और जोड़ना चाहो तो बहुत सारे जूड़ जाते हैं बट ये जो है ये exact 10 principle होते हैं इसके अलावा जो भी principle है वो होता है नहीं के अंदर है बस अलग से लिख सकते हैं आप तो ये 10 principle हमने समझे इसमें जो सबसे महतुपूर principle होता है वो principle of interest and need होता है ठीक है सारे principle कहीं ना कहीं उसी के आजपास खुमते है क्लियर क्योंकि जब आप farmer की need based या उसके interest based काम ही नहीं करोगे तो वो आएंगे ही नहीं आएंगे ही नहीं तो बाकी सारे principle का कोई मतलब भी नहीं नहीं कलता ठीक है अब हम बात करेंगे यहां पर philosophy of extension philosophy of extension education क्या philosophy हो सकती है तो extension का काम क्या है जैसे extension का काम यह है कि एक बार आपको कोई चीज के बारे में समझा दिया गया है जैसे कि मैं आपको यहां पर extension अभी पढ़ा चुका हूँ या कोई भी subject पढ़ा चुका हूँ उसके बार क्या होगा आपकी खुद की responsibility हो जाती है कि आपको उसको अच्छे से पढ़ना है और exam clear करना है मतलब क्या होता है extension यह बोलता है self-help philosophy पे काम करता है ठीक है self-help मतलब आपकी हैल आपको खुद को करनी है मतलब कि मैंने तो पढ़ा दिया मैं तो exam दे के आपको पास नहीं करवाँगा मेरा काम है आपको पढ़ाना है मैंने आपको पढ़ा दिया पढ़ाने में हमारी कोई कमी नहीं है अब आपको खुद से पढ़ना है अच्छे से क्या करना है त्यारी करना और exam निकलना है तो यह extension की philosophy यही बोलती है कि आपकी मदद आपको खुद को करना है हमारा काम है टेक्नलोजी के बारे में बताना समझाना demonstration करके भी बता देना लेकिन उसको adopt करके successful होना आपका काम है दूसरा आता है democratic nature डेमोक्रेटिक नेचर extension की philosophy क्या बोलती है extension की philosophy बोलती है कि यहाँ पर जो होता अपने इंडिया के अंदर ही देखो democratic nature होता डेमोक्रेटिक का नेचर का मतलब क्या होता है जो मैंने self-help बोला है तो क्या होता है by the pupil by the by the pupil of the pupil for the pupil of the pupil and for the pupil यह philosophy पे काम होता है मतलब लोगों के दोबारा लोगों का और लोगों के लिए काम करना that is democratic nature हमारा जो country है वो इसी बैस पे काम करता है democratic nature लोगों के दोबारा लोगों का और लोगों के लिए मतलब हमारी मदद या जैसे की भी बोलता है ना लोगों के दोबारा मतलब जो आपकी जहें लोगों के द्वारा लोगों का और लोगों के लिए मतलब भला करना है तो लोगों के द्वारा लोगों का लोगों के लिए तो यह democratic nature जो है यह philosophy extension की जो बोलती है कि लोगों के द्वारा लोगों का और लोगों के लिए काम करना चाहिए ठीक है, मतलब बलाई का काम करना चाहिए, हाला कि जमाना नहीं है, लोग बोलते हैं कि बलाई का जमाना नहीं है, तया करके दुख लेना, Self-Help, Democratic Nature, फिर जो आपका प्रोग्राम है, जो भी आपका प्रोग्राम है, extension प्रोग्राम है, वो क्या होना चाहिए, यह based on creating, based on creating interest by seeing and doing, मतलब देख कर, करकर, interest create करके, यह प्रोग्राम आपका उस बैस बहना चाहिए, एस मतलब कि आपका प्रोग्राम कैसा होना चाहिए, कि देख कर और करकर, interest लेकर, वो काम कर सके, ऐसा आपका प्रोग्राम होना चाहिए, फिर क्या होता है, यह never ending process है, extension education क्या है? यह एक never ending process है, कभी भी खतब नहीं होती education की बात करो एकस्टेंशन education की बात करो हम सिकते हैं सिखते हैं सिकते हैं सिकते हैं पुरे जीवन परेल चलता रहता है ठीक है और इस philosophy में आप क्या बात करोगे participation जो होता इसमें participation जो होता है वो voluntary होता है मतलब ethic participation होता है कोई जोर्जबर्स्ती नहीं होती है अगर आपको इस प्रोग्राम कंडेक्ट कर रहे हो तो लोगों की इच्छा है अगर उनको आना चाहे तो आ सकते है ना आना चाहे तो ना सकते है जा भी सकते है ठीक है वोलियंटरी पपप क्या होता है participation होता है एच्छिक सरभागीता इसके अंदर होती है ठीक और क्या होता है cooperative efforts होते है cooperative efforts होते है मतलब सबकुछ जो है काम यहां पर मिल जूलकर किया जाता है cooperative efforts यहां पर लगाए जाते है clear है cooperative efforts यहां पर लगाए जाते है तो यह कुछ philosophy है extension की जहां से questions तो नहीं बनते हैं बट फिर भी पता होना चाहिए कि किस-किस philosophy पे जो है extension यहां पर काम करता है next हम बात करेंगे यहां पर जो most important है वो है क्या extension education process extension education process ठीक है सबसे पहली चीज़ बात आती extension education process को दिया किसने बाई याद रखना जोन पाल लिगंस ठीक है जेपी लिगंस आप जो क्या है father of extension education है वर्ल्ड के इंडिया की बात करें तो केके सिंग केदारना सिंग है और university extension के father को है जैन स्ट्राउट ठीक कब 1967 में इन्होंने यह क्या दीती extension education process के बारे में बताया था अब यह process most important है यहां से question जरूर बनते है देखो यह process क्या बोलती है process बोलती है सबसे पहले मतलब क्या है देखो पहले समझ लो कि अगर आप मालो काउ में कोई program चले गए और आपने बोला कि हाँ आज में हम यह एक program करने वाले हैं और वह program जो रहेगा soybean के उपर रहेगा या किसी भी program के उपर रहेगा ठीक है तो क्या होगा आप पता चला कि आप जो program करने वाले हो जो farmers को बताने वाले तो वहां जहां आप गए न वह फार्मर पहले से जानते उसके बारे में ठीक है जो program आप लेके गए हो उस गाउ में जो भी प्रोग्राम आपने वहां पे किया है, उस प्रोग्राम के बादे में गाओं वाले पहले से जानते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, J.P.L.E.V.E.N.S. ने बताया कि सबसे पहले आप क्या करो, कोई भी प्रोग्राम बनाने से पहले उस गाओं में जाओ, उस एरिया में जाओ, और क्या करो, पहले वाँ की सिच्विशन को एनलाईज करो, देखो कि लोगों की किस चीज़ की जरुरत है, उनकी प्रोब्लम क्या है, सबसे पहले उस चीज़ का एनलाईज आपको करना पड़ेगा, क्या कि लोगों की प्रोब्लम क्या है, किस चीज़ को एडॉप्ट नहीं कर पा रहे हैं, क्या-क्या उनको प्रोब्लम सारी है, खेती इबाड़ी में है, किसी भी चीज़ को लेके, तो सबसे पहली चीज़ आती है कि situation को analyze करना है क्या situation analysis तो सबसे पहला point तो यही है कि extension education process के अंदर कि आप कोई भी program बनाने से पहले उस जिस area में आप ये camp या program conduct करने वाले हो वहां की situation को पहले analyze कर लो कि जो हमारा program हम बना रहे हैं क्या उसकी need farmer को है नहीं है तो जरूरत ही नहीं है तो program कैसे बनाना है जो farmer की need है अब जाओगे देखो कि यहाँ पर जो है कि इस soil के अंदर यह problems आ रही है यह proper जो है यहाँ पर स्वाइबिन की crop नहीं उपा रही पिछले 2-3 साल से 2 कुंटल 3 कुंटल जो है hectare ही नहीं निकल रही है तो उस problem को identify करके लाओगे क्योंकि लोगों को जरूरत भी यहाँ कुछ हमें कुछ ऐसा सुधार मिल जाए ताकि हमारा production बढ़ जाए तो इस तरीके से वहाँ पर पहले situation को analyze करना यह पहला point है किसका extension education process का ठीक है और यहाँ पर जो है कौन सा principle काम करता है तो principle of adaptability principle of adaptability काम करता है तो हम यहाँ पर situation कौन-कौन से analyze करते है उनकी social problem क्या है उनकी cultural problem क्या है उनकी economic problem क्या है यह सारी problem को हम analyze करते है और वो जो problem हम लेके वापीस आएंगे है ठीक है मतलब क्या है मैं एक extension worker हूँ मैं पहले गाओ में गया मैं लोगों से मिला मैंने जाना कि लोगों की problem क्या है socially उनकी problem क्या है cultural problem क्या है economic problem क्या है farming से related problem क्या है मैंने उनी सारी problem सुनके उनकी problem को लेके वापीस अपने कहा आ गया अपने office आ ठीक है अब मैं क्या करूँगा इनकी problem को सुनके मैं यहाँ पर क्या करूँगा उन problem के according जो है objectives decide करूँगा क्या objectives and solution मैं क्या करूँगा उन problem के पहले तो decide करूँगा कि इन problem को कैसे solve किया जा सकता है उनके कुछ objectives कुछ उद्देश बनाऊँगा ठीक है कि farmer की ये वाली problem मैं इसके लिए हम ये कर सकते हैं ताकि इनकी problem solve हो जाए हम जो है soil solution मतलब solution उसको देंगे solution के लिए पहले आपको objectives decide करने पड़ेंगे objectives का मतलब है माल लो कि हम गाउ में गए और वहाँ पर क्या है proper farming नहीं उपाती एवन जो है drinking water की भी possibilities नहीं है तो ये objectives आप बनाऊगे फिर इसका solution देखोगे कि इसका solution कैसे कर सकते हैं हम pipeline बिजा सकते हैं नहर के तुरू दे सकते हैं तो ये आपका क्या होगा ये आप उसमे solutions यहाँ पर mention करोगे ये solution तो mention कर लिया आपने solution तो mention आपने कर लिया उसके बाद आप क्या करोगे यहाँ पर solution के बाद क्या करोगे आप teaching material and plan teaching material and plan दियार करोगे अब आपने क्या वहाँ पर objective आपने decide कर लिये आपने उसका solution भी देख लिया कि हम इस तरीके से इसको solve कर सकते हैं या farmer जो है हम farmer को इसके बारे में पूरा बता सकते हैं कि आप इसके तरीके से इस problem को solve कर सकते हैं clear है तो यहाँ पर फिर उसका आपने क्या किया एक teaching material तियार किया एक plan तियार किया बोल सकते हैं आपने यहाँ पर decision लिया ठीक है एक decision लिया उस decision के basis पे आपने एक teaching matter तियार की कि वही farmer को बताना कैसे है, उनको समझाना कैसे है कि आप क्या कर सकते हो तक कि आपकी यह जो problem है drinking water की, irrigation water की problem है तो आपने पूरा यहाँ पे पहले situation एनलाईज की कि वही drinking water की और irrigation water की problem है आपने यहाँ पे क्या objective से उसका solution देख लिया मतलब इसका उद्धे से यह निकल के आता है कि हम क्या करें यहाँ पे तक कि इनकी problem दूर हो जाए फिर आपने उसका solution निकाला क्या कि भई हम यहाँ आप एक तालाब होद सकते हैं तालाब से क्या करेंगे इसको connect कर देंगे किसी नदी से यहाँ पानी आ जाएगा फिर इसको filter करके आप drinking में और irrigation में यूज कर सकते हैं यह आपने solution दियार कर लिया अब farmer को कैसे इसको समझाना है farmer को कैसे बताना है लोगों कैसे बताना है यह decision आपने लिया एक पूरा plan तियार किया plan तियार करने के बात फिर आप क्या करोगे वहाँ पर program conduct करोगे program conduct करके आप बताओगे कि यहाँ जो है इस तरीके का यहाँ पर एक तालाब हम बनाने वाले हैं इस तालाब को हम connect करेंगे किसी नहर से या किसी नदी से वहाँ इसमें पानी आएगा इस पानी को हम आपके irrigation के लिए different जहाँ जहाँ आपके खेदे वहाँ pipeline के इसको connect कर सकते हैं और filter करके आप drinking water में भी यूज़ कर सकते हैं तो यह पूरा plan आप farmers को बताएगे तो यह farmers को बताएगे farmers को समझेंगे वो खुद contribute करेंगे help करेंगे उसको बनवाने में क्योंकि उनकी need बैसे उनकी आवशकता है उसमें interest भी लेंगे वो तो यह plan आप ते यारत को इस तरीके से आप उनको समझाओगे तो उनका participation भी रहेगा मतलब कि उस आपके program में involved भी रहेंगे उसमें corporation भी देंगे मतलब उससे योग भी देंगे then सारी चिज़े वो जितने भी principle पड़े वो सारे fit होगे अब यहाँ पे फिर क्या होगा आपने उनको यह program पुरा समझा दिये पुरा बता दिये पुरा जो समझाया है क्या वो पुरी तरीके से समझ चुके हैं या नहीं समझे मतलब हम क्या करेंगे यहाँ पर feedback लेंगे evolution का मतलब है हम क्या करेंगे यहाँ पर feedback लेंगे feedback कि क्या farmer इस चीज़ को पुरी तरीके समझ पाए नहीं समझे तो क्या क्या चीज वो नहीं समझे क्यों नहीं समझे यह सारा note down करेंगे ठीक है note down करेंगे और जब भी अगली बार हम क्या करेंगे प्रोग्राम रखेंगे जब भी अगली बार प्रोग्राम रखेंगे मतलब reconsideration reconsideration मतलब जब भी अगली बार program हम conduct करेंगे तो क्या करेंगे corrective action को क्या करेंगे apply करेंगे कि जो जो problem पहले रहे गई थी जो farmer नहीं समझ पाई थे कुछ नहीं problems उन्होंने बताई थी उन सब का corrective approach हम लेके उस program को reconsider करेंगे फिर से वो program रखेंगे ताकि उनके कोई problem बचे ही न ठीक है और यह जो है cyclic process है मतलब फिर से रखेंगे क्या मतलब है फिर से यह वाली चीज़े आ जाईए कौन सी फिर से यहां से शुरू होगा evaluation किया हमने feedback लिया कुछ problems रहे गए तो उसको reconsider करेंगे फिर से situation को analyze करेंगे फिर वही objective or situation solution देंगे फिर वही plan बनाएंगे फिर उनको समझाएंगे examine करेंगे फिर reconciliation मतलब यह पूरी तरीके से हम बोल सकते हैं कि जो extension education process है जो JP Legans ने दी है यह क्या है एक cyclic process है याद रखना यह क्या है एक cyclic process है यह चलती रहती है ठीक है चलती रहती है क्योंकि problems का कोई अंत नहीं है एक प्रोब्लम आपकी सोल होगी दूसरी प्रोब्लम आजाएगी एक प्रोब्लम सोल होगी दूसरी प्रोब्लम आजाएगी इसलिए जो है यह साइकल चलता रहता है इसलिए बोलते हैं कि जो education है वो never ending process है आप सिखते रहोगे सिखाते रहोगे सिखते रहोगे सिखते रहोग क्यों कि अगर नीड ही नहीं है, मुझे उस चीज की तो मैं वहां जाओंगा ही नहीं, जब जाओंगा ही नहीं तो बाकि सारे principal फॉलो होंगे नहीं, ठीक है, और उन principal के basis पर ही ये extension education process काम करती है, और then philosophy, क्या-क्या चीज़ है, philosophical होते है ना भई, कि ऐसा, आप खुदी आपक objective क्या है, definition क्या है, philosophy क्या है, यह सारा हमने complete कर लिया, अब next lecture में हम पढ़ेंगे communication, ठीक है, thank you very much.